नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DARE CLASS में। आज की क्लास में हमने दर्पण के बारे में समझेंगे। पिछले दो, दो तीन क्लासों में मैंने आपको बता दिया है कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, और उसके बाद वाली क्लास में मैंने आपको समतल दर्पण से बने प्रतिबिंब और प्रतिबिंब की विशेषताओं के बारे में बताया था। प्रतिबिंब किसे कहते हैं इसके बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आप उसको, उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं या आप प्लेलिस्ट में जाकर इसे सर्च करके भी देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं मिरर के बारे में, दर्पण के बारे में कि दर्पण क्या होता है या मिरर हम लोग किसे कहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर मिरर की बात की जाए तो मिरर एक ऐसा वस्तु होता है जिसमें हम किसी दूसरी वस्तु का प्रतिबिंब देखते हैं। जैसे मैंने आपको समतल दर्पण जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने आपको उसके बारे में बताया था कि समतल दर्पण मतलब प्लेन मिरर क्या होता है। तो दोस्तों, ये एक आप जो देख रहे हैं, आप अपने स्क्रीन पे जिस चीज़ को देख रहे हैं, मेरे हाथों में ये जो वस्तु रखी गई है यह एक प्रकार का मिरर है। और एक कैसा मिरर है तो एकदम प्लेन मिरर है। मिरर इसका काम क्या होगा तो इस मिरर के अंदर हम किसी दूसरी वस्तु का, जैसे ये एक मिरर हो गया, ये एक वस्तु हो गई और ये हमारे हाथ में एक कलम है, ये एक दूसरी वस्तु हो गई, तो इस वस्तु का प्रतिबिंब हम इस वस्तु के अंदर देखेंगे। अर्थात मिरर एक ऐसी वस्तु होती है जिसमें किसी दूसरी वस्तु का प्रतिबिंब हमें देखने को मिलता है। तो अगर आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो तो हमारे हाथ में इस पेन का जो है इमेज आपके देखिए आपके दर्पण में बनता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो ये हमारी वस्तु हो गई और इसके अंदर बन रहा है उसका प्रतिबिंब, तो ये कहलाएगा दर्पण। दर्पण एक ऐसी वस्तु है जिसमें हम किसी दूसरी वस्तु का प्रतिबिंब देख पाते हैं, उसे हम लोग कहते हैं दर्पण या फिर मिरर। अब बात आती है कि मिरर कितने तरह के होते हैं। तो अगर मिरर के प्रकार की बात की जाए तो फ्रेंड मिरर दो तरह के होते हैं। कौन-कौन से, उसको हम लिख लेते हैं। एक हमारा होता है जिसे हम लोग समतल दर्पण या प्लेन मिरर कहते हैं। समतल दर्पण को हम लोग इंग्लिश में प्लेन मिरर कहते हैं। और दूसरा होता है हमारा गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण जिसे हम लोग spherical mirror कहते हैं। एक होता है समतल दर्पण और एक होता है गोलीय दर्पण। तो समतल दर्पण हम उसे कहेंगे जो एकदम प्लेन हो। मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था कि समतल दर्पण में आप एकदम उस दर्पण को आप एकदम चिकना या फिर एकदम प्लेन देखते हुए महसूस करेंगे। और घरों में जिस दर्पण का हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो दर्पण भी हमारा समतल दर्पण होता है। गोलीय दर्पण की अगर बात की जाए तो गोलीय दर्पण एक ऐसा दर्पण होता है जिसमें हमें दो अलग-अलग चीज़ देखने को मिलेगी। मतलब कहने का अर्थ ये हुआ कि गोलीय दर्पण दो तरह की होती है। एक को हम लोग कहते हैं उत्तल, उत्तल दर्पण और हम लोग दूसरे को कहते हैं अवतल दर्पण। एक हमारा होता है उत्तल दर्पण और एक होता है अवतल दर्पण। अब ये क्या होते हैं इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे चलकर। तो समतल दर्पण को मैंने पिछले क्लास में बता दिया था कि समतल दर्पण क्या होता है, इसकी क्या विशेषताएं होती हैं। आज हम हम लोग का मेन टॉपिक होगा गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण क्या होता है या फिर गोलीय दर्पण के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। तो चलिए मैं फटाफट इसको पहले इसकी परिभाषा लिख देता हूँ, फिर आपको करके मैं इसको बताऊँगा। अगर मैं लाइव लिखूँगा तो उसमें समय ज़्यादा लगेगा, तो मैं फटाफट इसकी परिभाषा जो पहले लिख लेता हूँ। मैंने गोलीय दर्पण की परिभाषा लिख दी है। दोस्तों इसकी परिभाषा होती है कि किसी कांच के खोखले गोले को, एक्चुअली इसका नाम ही गोलीय है। गोलीय कहने का मतलब एक गोला होगा और उसी गोले को हम लोग क्या कर देंगे, कलई कर देंगे, पेंटेड कर देंगे, है ना। तो जब किसी कांच के खोखले गोले को हम लोग पेंटेड कर देते हैं, कलई कर देते हैं, तो जो इमेज बन के आती है या जो आ, जो वस्तु बनती है उस वस्तु को हम लोग कहते हैं गोलीय दर्पण। जैसा कि यहाँ पर डेफिनेशन लिखा गया है कि किसी कांच के खोखले गोले को कलई कर जो दर्पण बनाया जाता है उसे हम लोग गोलीय दर्पण कहते हैं। और मैंने अभी आपको बता दिया कि गोलीय दर्पण जो है दो तरह के होते हैं, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, जिसे हम लोग कॉनकेव और कॉन्वेक्स के नाम से भी जानते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, मिरर क्या होता है। तो मिरर एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जिसमें हम किसी दूसरे ऑब्जेक्ट का इमेज देखते हैं या इमेज बनाने का काम करता है। तो जो ऑब्जेक्ट किसी भी ऑब्जेक्ट का इमेज फॉर्म करेगा या इमेज बनाएगा उसे हम लोग मिरर कहेंगे। मिरर के टाइप्स की बात की जाए तो मिरर दो तरह के होते हैं, एक को हम लोग समतल दर्पण या प्लेन मिरर कहते हैं और दूसरा हमारा होता है गोलीय दर्पण, जिसे हम लोग spherical mirror के नाम से जानते हैं। वहीं अगर गोलीय दर्पण की बात की जाए तो गोलीय दर्पण भी दो तरह के होते हैं, एक को हम लोग उत्तल दर्पण, ठीक है, जिसे हम लोग कॉन्वेक्स कहते हैं, और एक होता है अवतल दर्पण जिसे हम लोग कॉनकेव कहते हैं। तो ये हमारा हो गया कॉन्वेक्स मिरर और ये हो गया कॉनकेव मिरर। तो अब एक एक करके हम लोग आगे बढ़ेंगे। उत्तल और अवतल को आपको मैं बाद में बता दूंगा। उसके पहले गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ मुख्य पद होते हैं, कुछ टर्म्स होते हैं, उन टर्म्स को जानना ज़रूरी होता है। तो फटाफट मैं पहले चित्र बना लेता हूँ, फिर एक एक करके आपको मैं बता दूंगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक गोला बना लिया है, आप एक देख सकते हैं। गोले बना, गोला, कोई भी गोला बनाने के लिए, कोई भी सर्कल बनाने के लिए हमें एक सेंटर की ज़रूरत होती है। तो मैंने यहाँ पे एक सेंटर ले लिया है। अब इस सेंटर से मिलाकर हम लोग इसमें एक लाइन खींचेंगे।
जब इस सेंटर से मिलाकर हम एक लाइन खींचते हैं तो इस लाइन को हम लोग प्रधान अक्ष कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारा प्रधान अक्ष है। सबसे पहले हम इस गोले को पहले कलई कर लेते हैं, फिर आपको बताएंगे। तो मैंने आपको बताया था कि गो, गो, कलई करने का अर्थ होता है उसको पेंट करना है, अर्थात मैं इसे एक को बाहर की ओर से पेंट कर देता हूँ, ये बाहर की ओर से पेंट किया हुआ है, और एक हमारा अंदर की ओर से पेंट किया हुआ है। जिस तरफ पेंट फॉर्म किया जाता है उसके जस्ट अपोजिट साइड में हम लोग लाइट को डालते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस पॉइंट को हम लोग कहते हैं सेंटर। चूँकि ये एक गोला था और उस गोले का ये सेंटर है जिसे हम लोग केंद्र कहेंगे, लेकिन इस दर्पण के लिए इस केंद्र का नाम हो जाएगा वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र। वैसे ही आप पढ़े हैं कि सेंटर से मतलब केंद्र से इस परिधि को मिलाने वाली जो लाइन होती है उसे हम लोग त्रिज्या कहते हैं, जिसे हम लोग आर से डिनोट कहते हैं। तो चूँकि ये एक गोले के लिए त्रिज्या होगी, परंतु इस मिरर के लिए वक्रता त्रिज्या कहलाएगी, वक्रता त्रिज्या। वही यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो आप पॉइंट देख रहे हैं, इस पूरे मिरर को यहाँ पे देखिए दो अलग-अलग भागों में तोड़ रहा है। तो इस गोले का जो मिडिल पॉइंट होता है, जो मध्य बिंदु होता है, उसे हम लोग कहते हैं ध्रुव। ये हमारा क्या है, ध्रुव, जिसे पोल कहते हैं। ये भी हमारा क्या है, ध्रुव, जिसे हम लोग पोल कहते हैं। तो ध्रुव और केंद्र को मिलाने वाली ये रेखा आप देख रहे हैं, इस रेखा को हम लोग कहते हैं प्रधान अक्ष, मेन एक्सिस, या फिर इसे आप प्रधान अक्ष कहिए या मुख्य अक्ष कहिए, जो आप कहना चाहते हैं कह सकते हैं। ये भी हमारा हो जाएगा मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष या फिर प्रधान अक्ष। मैं दोनों तरफ एक ही नाम लिख देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा हो गया प्रधान अक्ष और ये भी हमारा हो जाएगा प्रधान अक्ष। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि प्रधान अक्ष क्या होता है, ध्रुव क्या होती है, वक्रता त्रिज्या क्या होती है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि हमें दो आकृति देखने को मिल रही है, एक ये धंसी हुई आकृति और यहाँ पर एक उठी हुई आकृति। तो जो धंसी हुई आकृति है जिस पे हम लोग प्रकाश डालेंगे, जिस वो हिस्सा धंसा हुआ है, तो उसे हम लोग कहते हैं अवतल दर्पण। अर्थात इस तरफ जो इमेज बन रहा है इसको हम कहेंगे अवतल या फिर कॉनकेव।
अवतल दर्पण। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये परावर्तक सतह उठा हुआ महसूस होता है, तो जो उठा हुआ होता है उसे हम लोग कहते हैं उत्तल, जिसे हम लोग कॉन्वेक्स के नाम से जानते हैं। तो इसका नाम हो जाएगा उत्तल दर्पण। ये आपका हो गया कॉन्वेक्स उत्तल दर्पण और ये आपका हो गया कॉन्केव अवतल दर्पण। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। तो एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ, गोलीय दर्पण क्या होगा। तो गोलीय दर्पण एक ऐसा दर्पण है जो किसी कांच के खोखले गोले को कलई करके बनाया जाता है। गोलीय दर्पण के दो भाग होंगे, एक को हम कहेंगे उत्तल दर्पण या फिर कॉन कॉन्वेक्स कहिए, और दूसरा होता है अवतल दर्पण जिसे हम लोग कॉन्केव कहते हैं। अगर मैं इस दर्पण को आपको दिखाने का प्रयास करूं तो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये जो हम मेरे हाथ में जो दर्पण रखे हैं ये आपका गोलीय दर्पण के ही रूप है। एक आपका इसमें कॉन्केव है और एक आपका इसमें कॉन्वेक्स है। तो एक्चुअली जब आप इस, इस चित्र को आप अपने स्क्रीन पे देखिएगा तो ये आपको एकदम सीधा महसूस होगा, आपको पता ही नहीं चलेगा इसमें कॉन्केव कौन है और कॉन्वेक्स कौन है, ठीक है। तो जब आप इसे अपने हाथों में लीजिएगा तो आपको एक महसूस होगा कि ये बीच में आपको धंसा हुआ है। अगर आप इसको देख पा रहे हो तो इधर आपको उठा हुआ प्रतीत होगा, इधर से आपको धंसा हुआ महसूस होगा। तो हमें पीछे से मतलब नहीं होता, जिधर से हमें लाइट देनी है उस सतह से हमें मतलब है। तो देखिए इस वाले सतह पे हम लोगों को लाइट देंगे ताकि कोई इमेज फॉर्म हो, कोई प्रतिबिंब बने। तो जिस सतह पे हम लोग लाइट को देते हैं वो सतह हमें कहलाता है परावर्तक सतह। तो ये इसका परावर्तक सतह है। ठीक उसी प्रकार इस लेंस में भी इस, इस दिशा की तरफ हम लोग लाइट देंगे तो ये भी कहलाएगा परावर्तक सतह। तो जब आप इसे टच कीजिएगा तो ये आपको हल्का धंसा हुआ महसूस होगा गुफे की तरफ, कुछ इस प्रकार का ये जो गुफा हो, होता है ना, गुफे की तरह महसूस, इस, इसलिए इसे हम लोग कहते हैं कॉनकेव या फिर अवतल दर्पण। आप इसे हल्का थोड़ा सा टेढ़ा करके देखिएगा तो इधर आपको उठा हुआ महसूस होगा और ये धंसा हुआ महसूस होगा। तो ये आपका हो जाएगा अवतल दर्पण, कॉनकेव मिरर। वही अगर इसको बात करें, इस वाले दर्पण की बात करें तो इसका परावर्तक सतह आपको उठा हुआ महसूस होगा। आप इधर देख सकते हैं ये धंसा हुआ आपको महसूस हो रहा होगा, तो ये आपका हो जाएगा कॉन्वेक्स। तो गोलीय दर्पण के दो टाइप्स हो गए, एक आपका हो गया कॉनकेव कॉन्वेक्स, तो ये आपका हो गया कॉनकेव धंसा हुआ हिस्सा है, और ये आपका हो गया कॉन्वेक्स उठा हुआ हिस्सा है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर, फिर आपको बताएंगे कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण क्या होता है। तो अवतल और उत्तल की परिभाषा को मैं फटाफट लिख देता हूँ, फिर आपको मैं बताऊँगा। तो मैंने यहाँ पे अवतल और उत्तल की परिभाषा लिख दी है, मैं इसको समझा देता हूँ, फिर मैं आपको आगे बताऊँगा। यहाँ पे लिखा गया है कि उत्तल दर्पण गोलीय दर्पण का वह भाग होता है जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ होता है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया था कि परावर्तक सतह किसे कहेंगे, जिस पे प्रकाश पड़ता है उसे हम लोग कहते हैं परावर्तक सतह। तो ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं दर्पण, ये इसका परावर्तक सतह है और ये इसका कलई किया हुआ भाग है, ये कलई वाला हिस्सा है और ये परावर्तक सतह है, क्योंकि जहाँ जो भी प्रकाश होगी इस सतह पर ही पड़ेगी।
तो जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ होगा। तो आप इसे स्पष्ट रूप से अगर देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे कि इस तरफ ये हल्का धंसा हुआ महसूस हो रहा है और ये परावर्तक सतह है जो कि उठा हुआ महसूस हो रहा है। तो परिभाषा इसकी होती है, गोलीय दर्पण का वह भाग जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ हो उसे हम लोग उत्तल दर्पण कहते हैं। इसकी विशेषता क्या होती है, इसकी क्या खास बात होती है? तो अगर इसकी खास बात की बात करें या फिर इसकी विशेषता की बात करें तो इसकी विशेषता यह होती है कि यह वस्तु का हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब बनाएगा और जो प्रतिबिंब बनाएगा वो वस्तु से बहुत ही छोटा होगा। इसमें जी किसी भी वस्तु का जो आप प्रतिबिंब देखिएगा वो उस वस्तु से एकदम छोटा आपको महसूस होगा। मैं इसमें आपको इमेज बनाकर दिखाने का प्रयास करता हूँ। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मैंने हाथ में जो ये पेन की ढक्कन ली हुई है, आप इसका इमेज अगर आप अपने दर्पण में देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे तो ये इससे छोटा हुआ महसूस आपको प्रतीत होगा। तो उत्तल दर्पण हमेशा वस्तु का काल्पनिक और छोटा प्रतिबिंब बनाता है। आप इसमें देख सकते हैं ये सीधा आपको भी आपको प्रतीत होता होता हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो उम्मीद करते हैं इस चीज़ को आप समझ गए होंगे। फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसको लिख सकते हैं, या आप चाहें तो आप हमारे website W W dot dare class dot com पर भी जाकर इसे नोट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको हर चीज़ मिलेगी देखने के लिए। दूसरा यहाँ पे आपको लिखवाया गया है अवतल दर्पण। गोलीय दर्पण का वह भाग जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ हो उसे हम लोग कहते हैं अवतल दर्पण। तो सेम चीज़ ये भी है, इसमें भी इसका परावर्तक सतह ये हो जाएगा और ये पीछे का हिस्सा कलई किया हुआ हो जाएगा। तो जब आप इसे टच कीजिएगा तो ये आपको हल्का इसमें धंसा हुआ महसूस होगा। अगर आप इसमें देख पा रहे हो तो ये आपको हल्का धंसा हुआ प्रतीत होगा। तो इसे हम लोग कहते हैं अवतल दर्पण। ये अवतल दर्पण की खास बात क्या होती है, तो इसकी यह खासियत होती है कि यह वस्तु का काल्पनिक और सीधा दोनों प्रतिबिंब बनाता है और ये जो भी प्रतिबिंब बनाएगा वो वस्तु से बड़ा होगी। आप देख सकते हैं कि मेरे एक हाथ में पेंसिल है इसके और इसके दूसरे हाथ में दर्पण मैंने con convex sorry concave concave mirror को लिया है। तो आप पेंसिल के इसमें प्रतिबिंब को देख सकते हैं, पेंसिल से बहुत ही मोटा और बड़ा दिखाई देता है। तो इसकी खास बात यही होती है कि काल्पनिक और वास्तविक दोनों प्रतिबिंब बनाता है, अर्थात इसमें जो भी इमेज बनेगा वो काल्पनिक भी हो सकता है और वास्तविक भी हो सकता है। तो अक्सर एग्जाम में ये सवाल पूछे जाते हैं कि वो कौन सा दर, दर्पण होता है, कौन सा मिरर होता है जो किसी भी वस्तु का वास्तविक और काल्पनिक दोनों प्रतिबिंब बनाता है। आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में ये पेन का ढक्कन कितना छोटा है, परंतु इसका इमेज जो आप देख रहे हैं इससे बहुत ही बड़ा बनता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो आवर्धित प्रतिबिंब बनाने का काम भी किसका होता है, कॉनकेव मिरर का, अवतल दर्पण का। उम्मीद करते हैं इस चीज़ को आप समझ गए होंगे। अगर इसके अलावा भी अगर कोई आपको दिक्कत है, कोई पॉइंट्स आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप वीडियो को दोबारा देखिए। उसके बाद भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसका उत्तर देने के लिए। आज का वीडियो यहीं पे रहने देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अपने फ्रेंड को जोड़ने का काम कीजिए ताकि हर कोई घर बैठे पढ़ाई कर सके। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
है प्रतिबिंब कि प्रतिबिंब क्या होता है, इमेज किसे कहते हैं। तो अगर प्रतिबिंब की परिभाषा की बात की जाए तो इसकी परिभाषा बोल कहती है कि किसी स्रोत से आती प्रकाश की किरणें, मैंने आपको बताया था कि जहाँ से प्रकाश निकलती है उसे हम लोग स्रोत, प्रकाश स्रोत कहेंगे। तो किसी स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन अर्थात दर्पण से टकराने के बाद, दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को उस वस्तु का हम लोग प्रतिबिंब कहते हैं। जैसे हमारे पास ये एक दर्पण है, अब इस पर कहीं ना कहीं से प्रकाश की किरण आएगी और जो प्रकाश की किरण आएगी तो ये इस पे पड़ेगी और इससे के बाद ये वस्तु के ऊपर पड़ेगी, फिर वस्तु से परावर्तित होकर ये मिरर की ओर रिफ्लेक्ट करेगी, परावर्तित होगी, जिससे इस वस्तु का हमें प्रतिबिंब दिखाई देगा। तो मैं एक बार फिर से इसको रिपीट कर देता हूँ। किसी स्रोत से आती वास्त सॉरी किसी स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को हम लोग उस वस्तु का प्रतिबिंब कहते हैं। अब सवाल ये पूछा जाता है कि प्रतिबिंब के प्रकार कितने होते हैं, प्रतिबिंब कितने तरह की होती हैं। तो अगर मैं प्रतिबिंब के प्रकार की बात करूं तो फ्रेंड प्रतिबिंब जो है वो दो तरह का होता है। प्रतिबिंब दो प्रकार का होता है। एक को हम लोग कहते हैं वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब जिसे हम लोग रियल इमेज भी कहते हैं। प्रतिबिंब को इंग्लिश में हम लोग इमेज कहते हैं, चूँकि वास्तविक प्रतिबिंब है इसलिए हम इसे रियल इमेज कहेंगे। दूसरा हमारा होता है काल्पनिक प्रतिबिंब, काल्पनिक या इसी को हम लोग दूसरा भी नाम देते हैं आभासी, आभासी जिसे हम लोग वर्चुअल कहते हैं, V I R, virtual image. तो प्रतिबिंब दो तरह के हो गए, एक हमारा हो गया वास्तविक प्रतिबिंब जिसे हम लोग रियल इमेज कहते हैं, दूसरा हो गया काल्पनिक प्रतिबिंब जिसे हम लोग वर्चुअल इमेज कहते हैं। अब ये वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है, काल्पनिक प्रतिबिंब क्या होता है, इसको समझते हैं। इसको समझने के लिए आपको अपने हाथ में एक चम्मच का प्रयोग करना होगा। जब आप चम्मच अपने हाथों में लीजिएगा, जिससे हम लोग खाना वगैरह खाते हैं, तो चम्मच में देखिएगा दो तरह की चीज़ें आपको दिखाई देगी। एक सतह आपका धंसा हुआ महसूस होगा और दूसरी तरफ आपको उठा हुआ महसूस होगा। तो जब आप दोनों तरफ आप अपने चेहरे को देखिएगा तो एक तरफ चेहरा आपको सीधा बनता हुआ नजर आएगा और दूसरी तरफ आपको चेहरा जो है वो उल्टा बनता हुआ नजर आएगा। तो जिस तरफ आपका चेहरा उल्टा उसमें नज़र आ रहा है तो समझिएगा कि वो प्रतिबिंब कौन सा है, वास्तविक है। अर्थात वहाँ पे जो प्रकाश की किरणें मिल रही हैं वो वास्तव में मिल रही है, जिस कारण आपका इमेज जो है वो उल्टा बनता हुआ प्रतीत हो रहा है।
और जिस चम्मच के जिस हिस्से की तरफ आपका चेहरा एकदम सीधा दिखाई दे, वो उल्टा दिखाई नहीं देगा, तो समझिए कि वो कौन सा प्रतिबिंब है, काल्पनिक प्रतिबिंब है। क्योंकि काल्पनिक प्रतिबिंब जो होता है वो उल्टा नहीं बनता, एकदम सीधा बनता है, और जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है वो उल्टा बनता है। क्लियर? काल्पनिक प्रतिबिंब में प्रकाश की किरणें मिलती हुई प्रतीत होती हैं, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब में प्रकाश की किरणें वास्तव में मिलती हैं। तो अक्सर सवाल एग्जाम में ये पूछता है कि वास्तविक और काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब में क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। तो फटाफट मैं पहले लिख देता हूँ, फिर आपको एक एक करके समझा दूंगा। दोस्तों अभी मैंने पढ़ा प्रतिबिंब और प्रतिबिंब के प्रकार के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रति वास्तविक प्रतिबिंब और काल्पनिक प्रतिबिंब में क्या अंतर होता है। तो मैंने आपको बताया कि वास्तविक प्रतिबिंब ऐसे प्रतिबिंब को कहेंगे, वैसे प्रतिबिंब को कहेंगे जो वास्तव में मिलेगी, और काल्पनिक प्रतिबिंब ऐसे प्रतिबिंब को कहेंगे जो मिलती हुई हमें प्रतीत होगी। अभी आपको ये समझने में थोड़ी सी और दिक्कत होगी, जब हम लोग इसके इमेज के बारे में पढ़ेंगे, जब हम उसे किरण आरेख द्वारा उसे जब डिनोट करेंगे, उसका डायग्राम बनाएंगे, तब ये हमें स्पष्ट रूप से और समझ में आने लगेगी। हालांकि जो अभी हमारा मेन टॉपिक है उस पर हम आते हैं। तो मैंने यहाँ पे स्पष्ट रूप से दोनों के बारे में क्या डिफरेंस है इसको लिख दिया है। अब मैं एक एक करके आपको समझा देता हूँ, फिर आप चाहें तो इसे स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं या आप हमारे website W W dot dare class पर भी जाकर इसे नोट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे काल्पनिक और वास्तविक प्रतिबिंब में जो अंतर है उसको लिख दिया है। पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा गया है कि काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब हम उसे कहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि वो मिलती हुई प्रतीत होगी। तो जो भी काल्पनिक प्रतिबिंब होगा वो हमेशा सीधा बनेगा। मतलब वस्तु अगर आप ऐसी खड़ी है तो प्रतिबिंब भी उसका ऐसे ही बनेगा, वो उल्टा नहीं बन सकता है। तो ये काल्पनिक प्रतिबिंब की विशेषता होती है। जस्ट इसका उल्टा आपका वास्तविक प्रतिबिंब होता है। अगर वस्तु सीधी खड़ी है तो उसका प्रतिबिंब उल्टा बनेगा। तो काल्पनिक प्रतिबिंब में सीधा वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा होता है। इसे दर्पण के पीछे देखा जाता है। काल्पनिक प्रतिबिंब कभी भी बनेगा तो दर्पण के पीछे बनेगा, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब जो होता है वो दर्पण के सामने बनता है। अब ये किस तरह से होते हैं, जब हम लोग किरण आरेख पढ़ेंगे तो उसमें आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगा। काल्पनिक प्रतिबिंब को हम लोग किरण आरेख में टूटी हुई रेखा से दिखाते हैं। टूटी हुई रेखा वैसी रेखा को कहते हैं जो कुछ इस तरह से फॉर्म की जाती है। ऐसी रेखाओं को हम लोग कहते हैं टूटी हुई रेखा। और जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है उसे हम लोग सीधी रेखा से दिखाते हैं। सीधी रेखा कहने का मतलब ये इस प्रकार की जो रेखाएं होती हैं उसको हम लोग कहते हैं सीधी रेखा। चौथा यहाँ पे पॉइंट दिया गया है कि काल्पनिक प्रतिबिंब को हम लोग पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। पर्दे पर प्राप्त करने का मतलब स्क्रीन के ऊपर हम इसे नहीं देख सकते, क्योंकि ये तो काल्पनिक होता है और काल्पनिक चीज़ों को हम लोग किसी के सामने प्रकट नहीं कर सकते हैं। वहीं वास्तविक प्रतिबिंब की अगर बात की जाए तो वास्तविक प्रतिबिंब को हम लोग स्क्रीन पर प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि ये वास्तव में बनती हुई दिखती है।
अगला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है कि काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब जो होता है वो मिलता हुआ प्रतीत होता है। जैसा मैंने आपको बताया कि दर्पण से टकराने के बाद प्रकाश की किरणें मिलती हुई अगर प्रतीत हो रही हैं तो इसका अर्थ हुआ कि वह प्रतिबिंब कैसा होगा, काल्पनिक या फिर आभासी। अगर वो वास्तव में मिल रही हैं तो वो आपका प्रतिबिंब हो जाएगा वास्तविक प्रतिबिंब। उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसे फिर से बैक करके इसे दोबारा देखिए। उसके बाद भी अगर कोई आपको दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। तो आगे हम लोग चलते हैं और क-, अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे दर्पण के बारे में, दर्पण के कितने प्रकार होते हैं उन सभी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर कीजिए।